एग्जाम के दृष्टिकोण से universe चैप्टर ब्रह्मांड से संबंधित कंसेप्ट को देखेंगे, कैसे तारा का निर्माण हुआ है। पहले गैस जो बहुत दूर दूर बिखरे हुए थे वह एक विरल गैस के रूप में था। फिर जैसे ही वो गैस एक दूसरे से पास आते हैं, उसके बाद उनके बीच संलयन की क्रिया होती है और वह जो विरल गैस के बाद वह निहारिका का रूप, जब वो काफ़ी नज़दीक नज़दीक गैस जो बन जाते हैं, नज़दीक आने के बाद वो निहारिका बनती है, जिसे हम नेबुला कहते हैं। उसके बाद हाइड्रोजन और हीलियम के संलयन से, हाइड्रोजन के संलयन से काफ़ी उसमें तीव्र तापक्रम बढ़ जाता है और लाइट भी आ जाता है। और इसकी जो प्रकृति है वह किस चीज़ से बनी है, वह मूलतः प्लाज्मा के रूप में है, ठोस द्रव गैस के रूप में नहीं है, प्लाज्मा के रूप में है, जो कि हम पदार्थ की चौथी अवस्था के रूप में भी हम जानते हैं। उसके बाद तारा सब की भी एक आयु होती है। तारा की जब आयु नब्बे प्रतिशत समाप्त हो जाती है तब वह उसका रूप एक लाल दानव के रूप में ले लेती है। और वह लाल दानव के बाद क्या होता है, जब दस प्रतिशत बचता है। अगर ऐसा कंसेप्ट में है कि अगर वह वन पॉइंट फोर फोर से छोटा, यानी किससे, लाल दानव वह सूर्य, हमारे सूर्य से अगर वन पॉइंट फोर फोर छोटा होगा, तो अगर उससे छोटा होता है तो जीवाश्म ग्रह के रूप में श्वेत वामन बनता है। फिर श्वेत वामन से वह काला दानव के रूप में बन जाता है। अगर बड़ा होगा वन पॉइंट फोर फोर से, हमारे सूर्य के साइज से वन पॉइंट फोर फोर से अगर बड़ा आकृति होगी तो वह अभिनव तारा, जिसे हम सुपरनोवा कहते हैं, वह सुपरनोवा का निर्माण करेगा। लेकिन यदि छोटा होता है तो क्या बनेगा, श्वेत वामन बनेगा और उसे हम जीवाश्म भी बोलते हैं और वाइट ड्वार्फ बोलते हैं, ब्लैक जायंट उसके बाद बनता है। लेकिन ये जब अभिनव तारा बनता है जो कि बड़ा होता है हमारे सूर्य से वन पॉइंट फोर फोर से, यानी सूर्य के डेढ़ गुना से बड़ा, तो वह एक जो बीच में निश्चित सीमा जो बनाया गया है कि वन पॉइंट फोर फोर, यह चंद्रशेखर हमारे भारत के ही एक साइंटिस्ट ने बनाया था, इसलिए इसे चंद्रशेखर सीमा का नाम दिया गया है। इसी के चलते चंद्रशेखर को नोबेल प्राइज से भी सम्मानित किया गया था।
फिर अभिनव तारा के बाद की प्रक्रिया क्या है कि जब अभिनव तारा विस्फोट करती है, अभिनव तारा विस्फोट कर जाती है तो चार मुख्य चीज बनता है, न्यूट्रॉन, या तो न्यूट्रॉन बनेगा बहुत छोटा, नहीं तो उससे बड़ा होगा तो पल्सर या क्वेसर। पल्सर और क्वेसर अगर बनता है तो उसकी घूर्णन बहुत तेज़ होती है। यह प्रश्न कितने बार पूछे भी गए हैं कि सबसे तेज़ घूर्णन जो अभिनव तारा के विस्फोट होने के बाद क्या बनता है जिसका घूर्णन सबसे तेज़ होता है, तो वह पल्सर और क्वेसर है। उसके बाद जो सबसे छोटा है वह ब्लैक होल। यह इतना छोटा, बहुत छोटा बनता है और लेकिन इसकी डेंसिटी बहुत ज़्यादा होती है। बहुत ज़्यादा डेंसिटी होने के कारण से यह तारा लाइट को भी इतना ऑब्जर्व कर लेती है अपने गुरुत्वाकर्षण क्षमता से कि लाइट को भी यह विकर्षित विकर्षित नहीं करती, परावर्तित नहीं करती है, जिसके कारण से वह देखने में एक ब्लैक होल के जैसा दिखाई पड़ता है। हम देखेंगे कलर ऑफ अ स्टार। किसी भी स्टार का जो कलर होता है वह डिपेंड करता है एंड उसके टेम्परेचर पर होता है। जैसे लाल अगर कलर हो तो वह नॉर्मल टेम्परेचर, श्वेत अगर उसका कलर हो वाइट, then middle temperature है, मतलब अच्छा खासा टेम्परेचर है। अगर वह ब्लू कलर का हो, ब्लू के टाइप में दिखे, तो वह काफ़ी हाई टेम्परेचर होता है। तो हमारा जो सन है, सूरज जो तारा है, वह लाल है, यानी नॉर्मल टेम्परेचर है। यानी आप समझ सकते हैं कि इससे भी कितने ज़्यादा बड़े-बड़े तारे होंगे हमारे सूरज से और काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर वाले, लेकिन बहुत ज़्यादा ही हमारे सूरज से सभी दूर हैं, इसलिए वह सब तारा के रूप में छोटे-छोटे दिखाई पड़ते हैं और हम लोग तारा बोलते हैं। सूरज भी एक तारा ही है। हम लोगों का सबसे नज़दीक का तारा सूरज है और सूरज से निकटतम तारा ये दूसरा तारा हम लोग का वो प्रॉक्सिमा सेंचुरी है।